नमस्कार दोस्तों, मेरे YouTube channel advocate Jagjeet Kumar Bhatt में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते होंगे आज 26 नवंबर है। 26 नवंबर यानी कि भारतीय संविधान दिवस है। भारतीय संविधान दिवस है दोस्तों, और सबसे पहले आप सभी को भारतीय संविधान दिवस की ढेरों सारी शुभकामनाएं और बधाई। दो, दोस्तों, today on the occasion of the Indian Constitution Day, I wish that we always remain good citizen of India who respect and follows the constitution of our country. The, the, the constitution is the backbone of our country, and we are lucky that our is a strong one. Wishing you very happy Constitution Day. Wish you all a very happy and prosperous Samvidhan Divas 2022. The occasion of Indian Constitution Day, we always remind us of the respect of our Constitution deserve. Once again, happy Constitution Day. Friends, now I am going to the read the preamble of the Indian Constitution, both Hindi and English. First, I read in English. Preamble in English. We, the people of India, having solemnly resolved to constitute India into a sovereign, socialist, secular, democratic republic and to secure to all its citizens justice, social, economic and political, liberty of thought, expression, belief, faith and worship, equality of status, equality of status and opportunity, and to promote among them all fraternity, assuring the dignity of the individual and the unity and unit integrity of the nation. In our Constitution Assembly, the 26th day of November 1949, do hereby adopt, enact and give to ourselves of this Constitution. दोस्तों, मैं अब भारतीय संविधान का जो हिंदी में है वो पढ़ के आप सभी को सुनाना चाहूंगा। हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए तथा उसके समस्त नागरिकों को सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय, विचार, अभिव्यक्ति की अभिव्यक्ति, विश्वास एवं धर्म और उपासना की स्वतंत्रता, प्रतिष्ठा और अवसर की समानता प्राप्त करने के लिए तथा उन सब में व्यक्ति की गरिमा और राष्ट्र की एकता और अखंडता सुनिश्चित करने वाली बंधुत्वता को बढ़ाने के लिए दृढ़ संकल्पित होकर अपने इस संविधान सभा में आज तारीख 26 नवंबर 1949 मिति मार्ग मार्गशीर्ष शुक्ल सप्तमी संवत 2000 विक्रमी को अध्यक्ष द्वारा इस संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मर्पित करते हैं। दोस्तों, ये भारतीय संविधान की हिंदी में जो प्रस्तावना है उसे मैंने पढ़ी। चूंकि आज संविधान दिवस है दोस्तों, और दोस्तों मैं आप सभी को एक चीज और भी बताना चाहूंगा कि आजादी का अमृत महोत्सव हम लोग मना रहे हैं। आजादी के अमृत महोत्सव में जो हमारे संविधान निर्माता थे वो चाहते थे कि जब हम संविधान, हमारा देश जिस समय संविधान के समक्ष देखे और हमारे जो आने वाली पीढ़ियां हैं वो इसे समझने की कोशिश करे, तभी भारत की सारी व्यवस्थाएं, कानूनी व्यवस्थाएं समझ में आएंगी। क्योंकि भारतीय संविधान को कहा जाता है कि सुप्रीम लॉ है, सारे लॉज के रख करके इसका इंटरप्रिटेशन किया जाता है, इसका इंटरप्रिटेशन किया जाता है। लेकिन दोस्तों 75 वर्ष पूर्ण होने, आजादी के 75 वर्ष पूर्ण होने के बाद भी आज भी हमारे मात्र और मात्र 10% लोगों को भारतीय संविधान के विषय में जानकारी है और वो ये जानते हैं। दोस्तों, इस वीडियो को बनाने का लक्ष्य ये है कि लोग जाने कि भारतीय संविधान की जो उद्देशिका है, भारतीय संविधान की जो प्रस्तावना है, एक एक व्यक्ति को याद होनी चाहिए और उसे इस बात का एहसास होना चाहिए कि हमारी भारतीय संविधान जो है किस तरीके से निर्मित की गई है और किस तरीके से भारतीय भारतीय संविधान में सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय की बात की गई है और किस तरीके से विचार, अव्यक्ति, अव्यक्ति और विश्वास, धर्म की उपासना की स्वतंत्रता की बात की गई है और तथा उसमें प्रतिष्ठा और अवसर की समानता की बात की गई है, यानी किसी के साथ किसी भी तरीके का डिस्क्रिमिनेशन नहीं करने को यह कहती है भारतीय संविधान। दोस्तों, मैं आज नहीं बात करूंगा कि किस केस में संविधान को इसे एक अंग बताया गया, लेकिन मैं ये जरूर बताना चाहूंगा, एक चीज क्लियर होनी चाहिए आपको कि संविधान का जो ये प्रस्तावना है वो भारतीय संविधान का एक प्रमुख अंग है। Kesavananda Bharati versus Union of India का अगर आप केस देखेंगे दोस्तों तो उसमें honourable Supreme Court of India की 13 जजेस की बेंच ने साफ तौर पे कहा था Indian preamble is a part of the Indian constitution. लेकिन वही लोग के बेरुबारी के केस में कहते हैं कि कह दिया था सुप्रीम कोर्ट ने, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने उसे उस समय इनफ्रक्टुअस कर दिया केशवानंदन के केस में। दोस्तों, मैं इस वीडियो के बनाने का एक ही लक्ष्य है और एक आज संविधान दिवस के मौके पर आप सभी को एक यही संदेश देना चाहूंगा कि हमें संविधान की मूल बातें, मूल बातें मालूम होनी चाहिए। हमें मालूम होना चाहिए अपने, हमारे फंडामेंटल राइट्स क्या है, हमारे मूल अधिकार क्या है, और हमें मालूम होना चाहिए कि भारतीय संविधान में हमारे भारतीय संविधान में मूल कर्तव्य क्या दिए गए हैं। एक कोई भी सिटीजन जो है, एक जिम्मेदार नागरिक का यह कर्तव्य है कि वो इसे जाने। और अगर आप भारतीय संविधान के विषय में दोस्तों नहीं जानेंगे तो फिर अपने राइट्स एंड लायबिलिटीज की बात आप नहीं कर पाएंगे, नहीं कर पाएंगे। इसी के साथ दोस्तों मैं इस वीडियो का अंत करता हूं। लेकिन आप आज जो भी वीडियो मेरा देख रहा है, कम से कम आज संविधान दिवस के मौके पर आप भारत के संविधान, भारतीय संविधान के उद्देशिका को जरूर पढ़ेंगे और उसे जैसा कि इसके लास्ट लाइन में लिखा गया है दोस्तों कि इस संविधान को हम अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मर्पित करते हैं, आत्मर्पित करते हैं। इसलिए आप इसे पढ़ें और आत्मर्पित करें और देखें कि संविधान में क्या व्यवस्थाएं दी गई हैं। ये एक भारतीय नागरिकों को जानने का उसको पूरा हक है और ये जाननी उसकी जिम्मेदारी भी है दोस्तों, जिम्मेदारी है। बाकी आप देखते रहे मेरा यूट्यूब चैनल दोस्तों। फिर से एक बार आप सभी को संविधान दिवस की ढेरों सारी शुभकामनाएं और बधाई। धन्यवाद दोस्तों, धन्यवाद।